नमस्कार दोस्तो आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल जड़ी बुटी ग्यान आओ देख्वाल मिक्स में दोस्तो आज की इस वीडियो में बहुत ही इस पेसाल खास पौधे से परिचित कराने वाला हूँ मैं आप लोगों को एक और नए पौधे से रूबरू करा के आज उसकी गुर्धर्म आउसधी प्रियोग बहुत ही सकतिसाली प्रियोग बताने वाला हूँ तो दोस्तो वीडियो में लाश्ट तक बने रही है अच्छा लगे वीडियो की जानकारी तो लाइक करें सेर करें हमारे चैनल में अगर पहली बार देख रहे हो तो चैनल सब्सक्राइब करके हमारे साथ जूड़े रहें क्योंकि हम इस चैनल पे रोजाना दमदार आवसध प्रियोक लाते रहते हैं तो चलिए बिना देर की हुए आप लोग को बताते हैं इस नए पौधे से परिचित कराते हैं और ईसके गुर्धर्मन के बारे में आपको बताते हैं तो दोस्तो सबसे पहले तो आप इस पौधे को अच्छे से देखिए सर से लेके पाओ तक कि म फूल लगता है इसमें तो बहुत ही सुनाहरा दिखता है तो अभी क्या है कि इसमें फूल आकर के सूख गया है इसलिए इसका सूखा फूल आपको दिखाई दे रहा होगा और उसी में इसका छोटा छोटा बीज होता है और इसके पत्ते अभी देख पा रहे हो, आप या भर्सानत के मोसम में पा paina होता है और ठंड रितू में यह जादा हराभरा रहता है, उसके बाद जब grism recognition रेता है, तो इस調 से अभी जब दिखाई दे रहा है, उस तरह से दिखाई देता है, तो आप लोग इसे देख कर के मे प्राचिन काल में लोग ऐसी ही टहनियों को तोड़ करके आपस में रगड़ करके अगनी पैदा करते थे तो इसलिए सायद अगनी मंद इसी अगनी उत्पन करने की वजह से नाम पड़ा है और इसके पत्ते में बहुत ही जबर्दस्त एक तिब्र गंध होती है दोस्तों इतन इतना तेजगंद होता है इतना तिब्र होता है कि पूछो मत इसको रगड़ के आपके एक बार पत्ते को सुभना बस और इसके पूरे पंचांग को जैसे जड़, मोल, तना, फूल, पत्ती हा एक भाग को थोड़ा-थोड़ा ले करके पूरे पंचांग को एक साथ मिला करके इसमें तील का तेल डाल करके मतलब इसके पूरे पंचांग को ले लीजिए और तील का तेल मिला लीजिए आपके जरूरत के हिसाब से थोड़ी बहुत बहुत बीस-पचास एमेल की मात्रा में जितना चाहें और उसको अच्छे से एक साथ खालाते हुए उबाली और पूर से च्छान दीजिए अब उस तेल को आप जिसको लखवा गठिया साइटी का जोरो का दर्द होता है उन सभी अंगों में आप मालिस करा सकते हो इससे उनका सरीत फिर से सेहत मंद होगा और उसके नस नस में अंग अंग में खोन तेजी से दौड़ेगा रक्त संचार बढ़ तरस आप फोड़ा पुंसी दात खात खुजली में भी लागा सकते हो इतना तेज है कि इसके पत्ते को रगड़ने से दात का नाम उनिसान मिड़ जाता है इसके और भैंकर फायदे सुनिए इसके पत्तियों का ताजा पत्तियों का रश निकाल के एक चमाच यदी बुखार से पीडित ब्यक्ति को खाली पेट दे दिया जाए तो उसका बुखार तुरंत उतरने लगता है इतना तेज होता है इसके पत्तों में अगर इनके पत्तों को सुखा करके पाउडर करके रख लिया जाए और जिसका गर्भ नहीं ठहर रहा है तो उसे मासिक धर्म के दवरान चार-पांच दिन मासिक धर्म खत्म होने के बाद यानि मासिक धर्म जब चालू हो उसके बाद इश्नान करने के चार-पांच दिन बाद इसके पत्ते को रोजाना एक सप्ता तक खिलाने से पत्तों का पाउडर को मतलब इसके पत्ते के पाउडर को एक सप्ता खाली पेट एक एक चम्माच याने 5 ग्राम की मात्रा में खिलाने पर हर परकार की गरभासय की समस्या दूर हो जाती है और बां जिस तरी भी गरभधार कर सकती है। तो इस तरह से हाग गरभासय के हर समस्या को सुधार देता है इसका पत्ता का पाउडर। दोस्तो अब मैं आप लोगों को इसका एक और जबरदस्त फार्मूला बता रहा हूँ डायबिटीज वालों के लिए मधुमेह कंट्रोल करने के लिए जिनको डायबिटीज हो मधुमेह सुगर लेबल बहुत हाई रहता हो तो वे लोग सुबा सुबा इसके पत्तियों का रस निकाल करके दो तीन जम्मच जादा नहीं और उसमें एक दो बुन नीम के ताज़ा पत्तियों का रस मिला लें उसके बाद इसको एक गिलास पानी में गोल करके सुबा खाली पेट पी जाएं इस तरह से अगर आप रोजाना करते हो तो निस्चित रूप से आपका सुगर लेवल हमेशा कंट्रोल में रहेगा और आप सुगर के भी सभी परिसानियों से मुखतर होगे सुबा सुबा खाली पेट इसकी ताजी पत्तियों को चबा करके खाने से पेट सम्मंधी समस्त रोग दूर होते हैं और कैंसर से भी बचा जा सकता है मुख के कैंसर में भी आप इसके पत्ते को चबा करके मुख के समस्त प्रकार के रोग को दूर कर सकते हो मुख में सिर्फ चबाने से मुख में डालने से इसके पत्तियों को मुख का ठीक हो जाता है भैंकर सरदर्द होने पर इसके पत्ते को पीश कर माथे पर लेप करने से भी सरदर्द खतम हो जाता ह दोस्तों अब मैं आप लोगों को इसकी जो जड़ का एक बहुत ही असरदार और चमतकारी प्रियोग है उस प्रियोग को आप लोग को बता रहा हूं ध्यान से सुनिएगा इसकी जड़ को आप उखार के खोद के जैसे भी चाहे निकाल लें और निकालने के बाद उसकी सरसों के तेल में जला देना है उसी में राक खाक हो जाने दें उसके बाद अच्छे से उसकी घुटाई कर दें जड़ को सरसों के तेल में और उसको भी जैसे मैं पहले बताया उसी तरह से उसको भी च्छान करके रख लें किसी सिसी में और उसको भी आप चाहे तो लकवा गठिया साइटी का जिदने भी जोनों के दर्द के तकलिप वाले ब्यक्ती हैं जो हाथ-पैर में सिथिलता लिए गुमते रहते हैं उनकी हाथ-पैर चलता नहीं है ठीक से कारे नहीं करता है उनकी नसों में ठीक से खूण नहीं दोण पाता है तो इन सभी पैरलाइसिस लोग नसों में कमजोरी आ गई है अपने लिंग में तो उस लिंग में भी जो कमजोर लिंग होता है उस लिंग में भी आप इस तेल को रोजाना सोते समय मालिस कीजिए और जब तक मालिस करते रहो तब तक कम से कम ब्रह्मचारे का पालन करो इस तेल को रोजाना पंद्रा से बीज दिन अगर इस्तेमाल कर लेते हो मालिस कर लेते हो ब्रह्माचारे का पालन करते हुए तो निस्चित रूप से कमजोर से कमजोर लिंग भी कठोर मजबूत लोहे जैसा हो जाता है और इसकी कारी छमता और समय भी बढ़ जाती है तो इस तरह से आप नसों की कोई भी समस्या हो उस समस्या में इस तेल को लगा करके नसों को फिर से एक्टिव और मजबूत बना सकते हो और रक्त संचार तेज कर सकते हो तो दोस्तो इस तरह से यह अरडी का पौधे की जड़ का और इसके पूरे पंचांग का फाइदा होता है जिस तरह से मैंने आपको बताया अगर यह जानकारी अच्छा लगा हो तो जरूर वीडियो को लाइक करें, सेयर करें और हमारे साथ जूड़े रहें नमस्कार जहिन जैच्छतिस गड़